मेरे रजा सहाब 23 जुलाई सुभः सुभः ही समाचार मिला रजा सहाब नहीं रहे और यह सुनते ही मानस पटल पर यादों की एक तार सी लग गई पिछली फरवरी की ही बात थे मैं दिल्ली पहुंची थी अपनी गणपती प्रदर्शनी के लिए सोच रही थी कि रजा सहाब शायद अपनी विल्चेर पर मेरी प्रदर्शनी के उद्खाटन के अफसर पर आ जाएं पर उस रात को कुछ अन्होनी सी हो गई उस रात रजा सहाब सपने में आए मुझे उठाया हमने बाते की शो के लिए मुझे उन्होने शुपकाम ना दी और कहने लगे सुजाता एक बार मुझसे मिलने आ जाओ अब मैं जाने वाला हूँ इसके बाद तो रुखना मुश्किल था मैं पहुँच गई उनसे मिलने वे अस्पताल में शून्य की तरह लेटे हुए थे मैंने उनके हाथों को छुआ सिर्फ सांस चल रही थी अलविदा कहकर लोट आई रजा सहाब अपने धर्न के साथ साथ उन्तने ही हिंदू और इसाई भी थे उनके स्टूडियो में गणपती की मूर्ती गांधी जी की आत्मक था वो भारत से लाई हुई मोगरे की कुछ सूखी मालाएं सब एक साथ रखा रहता था वे गणेश को भी पूचते थे और हर अविवार को सुभ चोज भी जाते थे एक दिन जहांगीर आर्ट गैलरी में प्रदर्शनी रखते हुए किसी ने कहा अरे यह तो S.H. रजा है मैं एकदम साफधान हो गई क्योंकि मेरी सूची में उनका नाम उनका भी नाम था मैंने उनके पास जाकर कहा रजा साहब आपसे बात करनी है वे देखते ही रह गए उन्होंने मुझे इंटर्व्यू दिया पहुत सारी बाते हुई अचानक मुझसे पूछने लगे कि आप और क्या-क्या करती है मैंने कहा मैं कलाकार हूँ पेंट करती हूँ वे तुरंद खड़े हो गए और कहने लगे चलो तुम्हारा काम देखते हैं मैं सोच में पढ़ गई मेरा काम तो पूने में है उन्हें बताया तो वे बोले चलो पूने ताज होटेल के सामने से हमने टैक्सी ली और सीधे पूने पहुंचे उन्होंने मेरा काम देखा और फिर कहा आपको पैरस आना है आपका भविश्य बहुत उज्वल है छोटी से छोटी बाद भी उनके लिए महत्व पूर्ण हुआ करती थी बड़ी तनमयता और लगन के साथ करते थे सब कुछ पैंटिंग बिखने के बाद पैकिंग में भी उनकी रुची हुआ करती थी कोई इस काम में मदद करना चाहता तो मना कर देते थे किसी को हाथ नहीं लगाने देते थे बड़े करी करीने से धैरिये के साथ वे पैकिंग करते कहते थे लड़की ससुराल जा रही है उसे संभाल कर भेजना है जब वे किसी को पत्र लिखते या कुछ और लिखते थे तो मत पूछिए हर शब्द हर पंक्ती को नाब तौल कर लिखते थे फूल उन्हें बहुत ज़्यादा प्यारे थे मुझे याद है 22 उक्टोबर 1988 को मैं लंदन से पैरिस के गार्दीनों स्टेशन पर ट्रेन से पहुंची थी रजा साहब स्टेशन पर मेरा इंतजार कर रहे थे ट्रेन लेट थी पर वे वहीं डटे रहे मुझे मेरे हॉस्टेल के कमरे में छोड़ कर ही वे गए एक दिन मैं बिमार होकर अपने कमरे में पड़ी थी रात ग्यारा बजे रजा साहब मेरे लिए दवा भारतिय रेस्टोरन से खाना पैक करवा कर पहुँच गए मेरे घरवालों को फोन करके कहा आप लोग चिंता न करे मैं हूँ पैरिस में सुजाता की चिंता करने के लिए हर बार जब मैं या रजा साहब पैंटिंग पूरी करते तो सबसे पहले एक दूसरे को दिखाते थे दोनों एक दूसरे के इमानदार समालों चक थे हमने मुंबई, लंडन, पैरिस और नियोयोक में साथ साथ प्रदशिनियां की पर की पर कभी कोई विवाद नहीं हुआ यह उनके स्नेह वो अपने पन का ही नतीजा या कारण था हिंदू, उर्दू तो हमेशा से ही बहुत अच्छी रही है उनकी अंग्रेजी, फ्रेंज भी वे बहुत अच्छी लिखते थे कविताओं से बहुत प्यार था उन्हें शेर, गजल वो पुराने हिंदी फिल्मी गाने बड़े प्यार से सुनते थे, एक डाइरी रखते थे अपने पास हर सुन्दर चीज को लिख लिया करते उसमें मेरी बेटी हेलेना बहुत खुबसुरत हिंदी बोलती थी तो उन्हें बहुत गर्व होता था, वे हमेशा उसके साथ शुद्ध हिंदी में ही बात करते रजा सहाब को अच्छा खाने का बहुत शौक था पर डाल चावल, रोटी आलू की सबजी में जैसे उनकी जान अटकती रहती थी, मैं हफते में एक बार भारतिय शाकाहारी खाना बना कर भेशती थी उनके लिए उनके फ्रांसी सी दोस्तों के लिए रजा सहाब के कुछ पुराने फ्रांसी सी दोस्तों को उनके जाने की खबर देने गई, तो फिर से एक बार उनकी दिवारों पर रजा सहाब की काफी सारी कृतियां देखने का मौका मिल गया मैं हमेशा कहती रजा साहब आप मेरे एंजल गार्डियन है तो मुस्कुरा देते पर संद 2000 के बाद से कहते क्यों अब हमारी भूमी का बदल गई है तुम मेरी एंजल गार्डियन हो अब मैं नहीं शब्दार्थ करीने से, तरीके से, सलीके से इन प्रॉपर मैनर समालोचक, गुण, दोश, आदी का प्रतिपादन करने वाला अक्रिटिक, जिग्यासा, उच्सुक्ता एक्साइट्मेंट, अनहोनी, असंभव नहोने वाला, इंपॉसिबल धन्यवाद झाला